श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सब? देखिए, आज का ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा खास होने वाला है। देखो, पूज्य गुरुदेव कहते हैं कि शास्त्रों में अगर कोई karj mukti के लिए सबसे अच्छा, सबसे विशेष दिन जो बताया गया है वो है मंगलवार का दिन। अगर आप कर्ज से बहुत ज़्यादा परेशान हैं, यानी कि आपको कर्ज बार-बार लेना पड़ जाता है, कोई ऐसी समस्या आ जाती है कि आपको कर्ज लेना ही पड़ता है और आपका जो कर्ज है वो दिन पे दिन बढ़ते जाता है और कर्ज उतरने का नाम ही नहीं ले रहा है, तो पूज्य गुरुदेव की कथा में आपने मंगलवार का ये जो उपाय है कई बार सुना होगा। देखिए, पूज्य गुरुदेव हमेशा अपने व्यासपीठ से पढ़ करके लोगों को ये बता चुके हैं कि karj mukti का सबसे अच्छा जो उपाय होता है वो होता है लौंग का, फूल वाली laung ka upay. देखो, आज के इस पूरे वीडियो में तीन महा उपाय के बारे में हम बात करेंगे। ये तीनों महा उपाय आपको लौंग से करना है। आ गई आपको बात समझ में? देखो, अगर आपके जीवन में बहुत ज़्यादा अधिक कर्ज आपने ले चुके हैं, ठीक है, आपका कर्ज चुकने का रास्ता आपको नज़र ही नहीं आता है, आप सोचते हैं कि कर्ज उतार दे लेकिन उतरता नहीं है, आप प्रयास भी करते हैं लेकिन कर्ज उतरने का नाम नहीं लेता है, तो आपके साथ साथ देखो कर्ज के कारण क्या होता है कि पूरे परिवार को परेशानी होने लग जाती है। तो पूज्य गुरुदेव ने कहा है कि बस आपकी परेशानी इस उपाय से ज़रूर ही दूर हो जाएगी। मात्र पंद्रह दिन के अंदर आपका जो कर्जा है वो चूकना शुरू हो जाता है। देखो, पूज्य गुरुदेव कहते हैं कि ये उपाय स्कंद पुराण में भी वर्णित है। देखिए, बस ये उपाय आपको मंगलवार के दिन एक छोटा सा प्रयास करना है और आपका ये जो उपाय है वो सफल हो जाएगा। कर्ज चूकने की व्यवस्था अपने आप बनती जाएगी, यानी कि आपकी व्यवस्था होती जाएगी, स्वयं महादेव आपके जीवन से कर्ज उतार देंगे। देखो, तो चलिए जानते हैं इन खास उपायों के बारे में, लेकिन उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूं, चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और कमेंट में ओम नमः शिवाय ज़रूर लिखें। देखिए, सबसे पहले उपाय के बारे में हम बात करते हैं। देखो, इस उपाय के लिए मात्र एक दिया आपको लेना है, ठीक है। ये दिया माटी का भी आप ले सकते हैं, या अगर आप घर पर जो आटे का दीपक है अगर वो बना सकते हैं तो बिना नमक का आटा मड़ना और इस दीपक को आपको तैयार कर लेना है। आ गई आपको भाषण में। देखो, कई बार ऐसा होता है कि ये जो दीपक है, देखो ये जो दीपक है बिल्कुल शुद्धता से ही आपको बनाना है। अब इस दीपक को जैसे ही बना लोगे, इस दीपक में आपको चार बाती लगानी है, चार दिशाओं की, ठीक है। चारों दिशाओं में से जो भी कर्ज आ रहा है वो कर्ज आपका उतरना शुरू हो जाएगा। देखो, दीपक ले लिया, दीपक के अंदर चार मुखी दीपक आपको बनाना है। अब ये जो दीपक होगा, जो इसके अंदर जो दीपक बाती होगी वो सफ़ेद रुई की नहीं होनी चाहिए, वो लाल रंग की मोली, जो मोली का धागा हम बांधते हैं ना हाथों में, वो मोली का जो धागा आता है उस मोली के धागे की आपको बाती लगानी है लाल रंग की, ठीक है। अब आपको क्या करना है समझना, मंगलवार का दिन होता है हनुमान जी का, और हनुमान जी को लाल रंग जो है वो अत्यधिक प्रिय है। तो आपको क्या करना है, मोली के धागे की बाती आपको लगा देनी है और साथ में आपको लेना है मात्र एक लौंग, चार बाती का दीपक, एक लौंग। अब इस दीपक के अंदर देखो चार दिशाएं क्या दर्शाती हैं, सबसे पहले ये जान लीजिए, गुरुदेव गुरुदेव ने कहा है कि चार बाती जो है अर्थ, धर्म, काम और मोक्ष, यानी कि चार पुरुषार्थों को दर्शाती है। तो आज के दिन अगर आप ये उपाय कर लेते हैं तो चारों दिशाओं से आपको पुरुषार्थ, आप जो भी काम करेंगे उसमें आपको सफलता मिलेगी और सफलता मिलेगी तो आपका कर्ज ऐसे ही चुक जाएगा। तो देखो, चार मुखी आपने दीपक तैयार कर लिया, लाल रंग की बाती लगा दी, साथ में एक फूल वाली लौंग ले ली। इस दीपक के अंदर आपको क्या भरना है, चमेली का तेल। अगर चमेली का तेल नहीं है तो आप बिल्कुल घबराना मत, आप घी भी भर सकते हैं, ठीक है। ये उपाय आपको करना है मंगलवार की रात्रि में, लगभग आपको नौ पंद्रह के बीच में ही आपको ये उपाय करना है, यानी कि आप नौ से नौ पंद्रह के बीच में ये उपाय कर लेना। देखो, आपने ये दीपक तैयार कर लिया, हनुमान जी के मंदिर चल गए। अब आपको क्या करना है, भग-, हनुमान जी कौन है, भगवान शिव के अवतार हैं, ठीक है। और भगवान हनुमान जी को वरदान प्राप्त है कि इस कलिकाल में, इस पृथ्वी लोक में जो भी संकट किसी के ऊपर आता है, अगर वो राम नाम अगर कह देता है तो उसके संकट जो हैं वो दूर हो जाते हैं। तो देखो करना क्या है, हनुमान जी के सामने ये दीपक प्रज्वलित करना, और दीपक जब प्रज्वलित करो ना तो दीपक आप रखोगे काई में, एक प्लेट लेकर के जाना, ठीक है। प्लेट लेकर के जाना, प्लेट के ऊपर दीपक रखना, दीपक ऐसे खाली ज़मीन पर मत रखना, ठीक है। अब आपके हाथ में एक लौंग है, अब आपको श्री रामचंद्राय नमः या राम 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 का आपको ग्यारह बार जाप करना है, और उसके बाद आपको एक बार, मात्र एक बार हनुमान चालीसा का पाठ करना है और संकट मोचन से प्रार्थना करनी है कि जीवन के सारे संकट दूर हों। जब ये राम नाम का जाप करोगे, हनुमान चालीसा का पाठ करोगे, तब एक लौंग आपके हाथ में होनी चाहिए। और उसके बाद आपको क्या करना है, ये लौंग जो है दीपक के अंदर डाल देना है और इसी दीपक से हनुमान जी की एक बार आपको आरती कर देना है, ठीक है। ऐसे ही घुमा दें, अगर हनुमान जी की आरती नहीं आती है तो ऐसे ही दीपक को हनुमान जी के सामने घुमा देना, ठीक है। जैसे ही आप ये उपाय करते हैं, अंत में आपको karj mukti की आपको प्रार्थना करनी है और ये दीपक जो है हनुमान जी के मंदिर के सामने आपको रख देना है और वो प्लेट आप वापस से आप घर पर लेकर के आ सकते हैं। विशेषकर चार मंगल मंगलवार अगर लगातार आप ये उपाय कर लेते हैं तो आपका कर्ज जो है वो पंद्रह दिन के अंदर चूकना शुरू हो जाता है। तो बहुत ही प्यारा सा उपाय है, ये उपाय आपका कर्ज जो है वो धीरे धीरे समाप्त कर देगा। तो देखो, ये हो गया पहला उपाय। अब हम बात करते हैं दूसरे उपाय की। यदि आपके घर में बहुत ज़्यादा परेशानियां हैं कर्ज से जुड़ी हुई, तो आपको घबराना नहीं है। बहुत ही प्यारा सा एक उपाय करना है जो कि पूज्य गुरुदेव ने अपनी कथा में बताया है। ये उपाय भी पंद्रह दिन के अंदर आपको इसका रिजल्ट मिल जाएगा। देखो, ये उपाय भी आपको लौंग से करना है, ठीक है। देखिए, इस उपाय के लिए आपको एक दीपक लेना है, ठीक है। देखो, ये उपाय आपको करना है प्रदोष काल के समय मंगलवार के दिन। ये उपाय भी आप कभी भी कर सकते हैं, मंगलवार के दिन ही करना है, प्रदोष काल के समय, ठीक है। कल करना चाहे तो कल मंगलवार का दिन है तो कल भी ये उपाय कर सकते हैं। देखो, इस उपाय को समझना बहुत ही प्यारा सा उपाय है। एक लौंग ले ली और एक दीपक ले लिया गोल बाती का, जिसके अंदर आपने घी भरा है, ठीक है। ये दोनों चीज़ लेकर के आपको जाना है वट वृक्ष के वहाँ पर, बरगद के पेड़ के वहाँ पर। अब इस उपाय को समझना, आपको क्या करना है, बरगद के पेड़ की जड़ में सबसे पहले एक फूल वाली लौंग रखना है। अब फूल वाली लौंग का भोग आपको लगाना है, ठीक है। दीपक के अंदर लौंग नहीं डालनी है, फूल वाली लौंग जो है उसको साइड में रखना है। मिट्टी में जड़ में आपको लौंग का भोग लगाना है। लौंग का जो मुख होगा, फूल वाला जो हिस्सा होगा, वो वट वृक्ष की तरफ होना चाहिए। आगे आपको बात समझ में, देखो वीडियो के अंदर बताने का प्रयास कर रहा हूँ। इस प्रकार से आपको ये एक जो लौंग है वो आपको अर्पण कर देनी है। लौंग तांत्रिक शास्त्रों में बहुत ज़्यादा महत्व होता है लौंग का। लौंग से कष्ट, संकट, बाधाएं तो ऐसे ही दूर हो जाती है, इसीलिए लौंग का भोग लगाना और साथ में एक जो दीपक है, दीपक को आपको रख देना है। देखो आपके जीवन में कैसी भी परेशानियां हैं, ठीक है, आपको ये लौंग दीपक आप रखोगे तब आपको vatkeshwar mahadev का स्मरण करना है। vatkeshwar mahadev का जो भी नाम लेता है मंगलवार के दिन, और इस दीपक को प्रदोष काल के समय, प्रदोष काल का समय मालूम है ना, सूर्यास्त से 45 मिनट पूर्व शुरू हो जाता है और सूर्यास्त के 45 मिनट बाद तक रहता है। तो प्रदोष काल के समय जो भी अर्पण कर देता है उसके जीवन से 15 दिन के अंदर कर्ज उतरना शुरू हो जाता है। मतलब रास्ते मिल जाते हैं, हमा-, हमारे जीवन में हमें रास्ते मिल जाते हैं, हम पुरुषार्थ जो करते हैं उसका फल हमको मिलने लग जाता है। तो ये उपाय भी आप कल के दिन कर सकते हैं, बहुत ही सुंदर सा उपाय था। अब देखो, अब अंतिम उपाय, तीसरा उपाय, ये भी उपाय आपको लौंग से करना है। आज के ये जो तीनों उपाय है ना, तीनों उपाय लौंग से करना है और तीनों उपाय मंगलवार के उपाय हैं। देखो इस उपाय के लिए तांबे के पात्र के अंदर जल लेना है और मात्र एक लौंग डालना है। 15 दिन के अंदर आपका जो कर्ज है वो धीरे धीरे उतरना शुरू हो जाएगा। देखो इस उपाय को आप दो प्रकार से कर सकते हो, या तो बरगद के पेड़ के वहां पर चल जाओ, ठीक है, सुबह से लेकर के शाम तक भी जा सकते हैं और प्रदोष काल के समय भी जा सकते हैं। प्रदोष काल के समय करते हो तो सर्वोत्तम होता है। क्या करना है, बरगद के पेड़ के वहां पर जाना, तांबे के पात्र के अंदर जल है, उसके अंदर एक लौंग डाल देना है vatkeshwar mahadev के नाम से, और ये लौंग मिश्रित जल बरगद के पेड़ की जड़ में आपको आज के दिन मंगलवार के दिन डालना है vatkeshwar mahadev के नाम से। जो भी ये उपाय करता है उसके जीवन के सारे कर्ज जो हैं वो उतरना शुरू हो जाते हैं। तो ये उपाय भी आप कर सकते हैं आज के दिन, जीवन के सारे संकट बाधाएं जो हैं वो निश्चित ही इस उपाय से दूर होती है। देखो ये उपाय आप दो जगह कर सकते हो। ये देखिए, यदि आपके घर के आसपास बरगद का पेड़ नहीं है तो आपके घर के आसपास जो भी शिवलिंग है, शिवलिंग के ऊपर भी vatkeshwar mahadev के नाम से ये लौंग मिश्रित जल आप अर्पण कर सकते हैं। तो देखो आज के इस पूरे वीडियो में तीन महा उपाय के बारे में हमने आपको बताया। तीनों उपाय लौंग से करना है। ये उपाय आप कल के दिन मंगलवार के दिन ज़रूर करना, ताकि आपके जीवन के सारे कर्ज जो हैं, देखो तकलीफों से जीने से अच्छा है कि सरल छोटे छोटे उपाय करें ताकि आपकी समस्या दूर हो जाए। बहुत ही प्यारे से उपाय थे। अगर आपको कुछ भी चीज़ समझ में ना आए तो कमेंट में पूछ लेना, गलती नहीं करना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।